हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक्सक्लूसिव इंग्लिश प्रैक्टिस बुक के सीरीज़ में, जहां पर आज के इस वीडियो में हम लोग indian civilization and culture का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि आप लोगों के लिए बिहार बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखते रहिए इस वीडियो को। indian civilization and culture जो कि प्रोज सेक्शन का पहला चैप्टर है, इसके समरी को हमने देख लिया है। आई बटन या डिस्क्रिप्शन पर आप उसका वीडियो चेक कर सकते हैं। आज हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे कि कौन सा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसके अंतर्गत आते हैं। ये वीडियो फिफ्थ वीडियो है, इससे पहले चार और वीडियो मैं बना चुका हूँ एक्सक्लूसिव इंग्लिश प्रैक्टिस बुक पर, जो आप देखना चाहें तो Playlist में देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन और आई बटन सब जगह उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। indian civilization and culture has been written by. indian civilization and culture किसके द्वारा लिखा गया है? तो तीन ऑप्शंस हैं, doctor Zakir Hussain, Martin Luther King, mahatma gandhi. तो इसका जो राइट आंसर है वो सी होगा, mahatma gandhi. Simple living and higher thinking is the base of dash civilization, यानी simple living and higher thinking, simple रहन सहन और सोचने का जो तरीका है वो थिंकिंग है वो हाई, वो किसका बेस है, किस सिविलाइजेशन का बेस है? तो सही आंसर बी होगा, India. Whose type of prose piece of indian civilization and culture? indian civilization and culture prose का कौन सा पीस है, यानी कौन सा भाग है? तो स्टोरी है कि स्पीच है कि ऐसे है कि ड्रामा है? तो ये मैंने आप लोगों को भी बता चुका है पहले ही वीडियो में। तो ये एक ऐसे है, indian civilization and culture एक ऐसे है। Who wrote the famous book the decline and fall of Roman empire? किसने एक फेमस बुक, किसने एक प्रचलित किताब the decline and fall of Roman empire लिखा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा Gibbon. Civilization is the mode of conduct which points out to man the path of dash dash dash, यानी कि ये लाइन आपका समरी में भी है कि सिविलाइजेशन मोड ऑफ कंडक्ट है जो कि पॉइंट आउट करता है मनुष्य को कर्तव्य के पथ पर चलने के लिए। तो सही आंसर सी है, ड्यूटी, यानी कि कर्तव्य के पथ पे चलने के लिए सिविलाइजेशन बताता है। गांधी जी वाज शॉट डाइड, यानी कि गांधी जी की जो मृत्यु हुई थी, जो वो मरे थे, कब मरे थे, उसको अलग तरीके से भी पूछ सकता है। आप उनका जो है कि डेट याद रखेंगे, 30 जनवरी 1948 को।
The autobiography of Mahatma Gandhi is dash dash dash, यानी कि autobiography of mahatma gandhi, mahatma gandhi का ऑटोबायोग्राफी का क्या नाम है? तो सही आंसर है my experiments with truth. Mahatma Gandhi used dash and dash a cheap weapons against British. Mahatma Gandhi ने इस्तेमाल किया डैश डैश को एज ए चीप वेपन, एक काफ़ी चीप वेपन यानी कि काफ़ी सस्ता वेपन्स के रूप में ब्रिटिश के खिलाफ। वेपन्स का मतलब होता है ना गोली बारूद, तो ऐसा कौन सा हथियार था, वेपन्स था, सबसे सस्ता हथियार जो कि mahatma gandhi ने ब्रिटिश लोगों के खिलाफ किया? तो इसका सही आंसर होगा ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस, यानी कि ट्रुथ को, सत्य को और अहिंसा को। सत्य और अहिंसा को ही mahatma gandhi ने ब्रिटिश लोगों के खिलाफ इस्तेमाल किया था। Nothing can equal the dash sown by our ancestors. Ancestors का मतलब होता है पूर्वज, सॉन का मतलब होता है बोना, यानी कि कौन ऐसा जो बोया है वो उसके बराबर नहीं है, तो सीड होगा। सीड यानी कि बीज, जो बीज हमारे एंसेस्टर्स ने, हमारे पूर्वज ने बोया है वह किसी के मुकाबले नहीं, वो एक अद्भुत है। Civilization is the mode of conduct which points out to man the dash dash dash. ये सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, वहाँ पर पाथ दिया हुआ था, इसमें नहीं है, तो सही आंसर होगा पाथ ऑफ ड्यूटी, कर्तव्य के पथ पर चलने के लिए पॉइंट आउट करता है। The Gujarati equivalent of civilization means, यानी कि गुजराती इक्विवेलेंट में, मतलब गुजराती वातावरण में सिविलाइजेशन का क्या मतलब है, तो सही आंसर होगा गुड कंडक्ट। इन सारे ऑब्जेक्टिव को आप लोग याद रखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक जरूर करिएगा। Our ancestors enjoyed dash rule, हमारे पूर्वजों ने एंजॉय किया कौन से रूल को, तो सही आंसर होगा होम, होम रूल। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Our ancestors enjoyed home rule. Mahatma Gandhi is an editor of, mahatma gandhi एक एडिटर भी हैं, किसके, यानी एड-, एडिटर रह चुके थे mahatma gandhi। वो पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा पत्र पत्रिका था जिसके एडिटर थे, तो सही आंसर ए होगा यंग इंडिया। अब ऐसा ही ऑप्शंस और दे देता है योर इंडिया, यंग एडिटर, तो आपको याद रखना यंग इंडिया के एडिटर थे mahatma gandhi। The charge against India is that dash dash dash. ये समरी में भी हम लोगों ने देखा था कि इंडियन के खिलाफ, इंडिया के लोगों के खिलाफ जो चार्ज लगा दिया है वेस्टर्न पीपल ने, वो क्या है। ऑप्शंस है हर पीपल आर अनसिविलाइज्ड, यानी कि यहाँ के जो पीपल्स हैं, यहाँ के जो लोग हैं वो अनसिविलाइज्ड हैं, सिविलाइज नहीं हैं। बी है पीपल आर स्टॉलिड, पीपल जो है कि स्टॉलिड है यानी मंदबुद्धि हैं।
Here people are ignorant, यहाँ के जो पीपल हैं, यहाँ के जो लोग हैं वो इग्नोरेंट हैं यानी अनजान हैं। तो ये सारे चीज़ों का जो है कि मिश्रण था उसमें समरी में, तो ये सारा ऑप्शन सही होगा। आंसर जो राइट आंसर होगा वो ऑल होगा। ये सारा चार्ज लगा है इंडियन के खिलाफ। Pharaohs were rule of ancient, तो इसका जो सही आंसर वो होगा इजिप्ट, यानी कि प्राचीन मिस्र का एक रूल था। इसको ऐसे ही याद रखेंगे क्योंकि ये आपके प्रोज सेक्शन में है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। Civilization is the state of development of a dash dash dash. Civilization जो है ना एक स्टेट है डेवलपमेंट का, किसके लिए? तो यहाँ पर एनिमल है, बर्ड है, पीपल है, तो पीपल होगा, काफ़ी सिंपल है, लोगों के लिए, लोगों के डेवलपमेंट के लिए सिविलाइजेशन है। Our forefather did not invent machinery because, हमारे फॉर फादर मतलब होता है पूर्वज, यानी हमारे पूर्वजों ने did not invent खोज नहीं किया मशीनरी का, क्योंकि क्यों नहीं खोज किया? आंसर सही होगा these would have made us lazy, क्योंकि ये हमें लेजी बना देता, ये हमें आलसी बना देता, मशीन मनुष्य को आलसी बना देता, इसीलिए हमारे फॉर फादर ने मशीनरी का इन्वेंट नहीं किया। My experiment with truth was written by, my experiment with truth किसके द्वारा लिखा गया है? तो सही आंसर होगा mahatma gandhi। क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि mahatma gandhi के द्वारा लिखा गया है, तो सही आंसर होगा my experiment with truth. The mind is a restless dash dash dash, the more it gets more it wants, यानी कि इस प्रोज में mahatma gandhi ने क्या कहा है? Mind is a restless bird, options में काव है, डॉग है, ऑल है, तो यहाँ पर सही आंसर होगा bird. Mind is a restless bird, more it gets the more it wants. Gandhi ji dominated Indian politics during dash dash dash, यानी कि mahatma gandhi इंडियन पॉलिटिक्स में डोमिनेट कब हुए, यानी कि प्रभावी ढंग से कब आए? तो 1915 से 1948 आंसर सही होगा। Plain living and higher thinking is the motto of a, plain living और हायर थिंकिंग किसका मोटो है? तो वेस्टर्न फिलोसफर, सही आंसर होगा western philosopher. Indian civilization is mainly the worship of, Indian civilization mainly किसका वर्शिप है? तो मॉरल बींग्स, तो यहाँ पर मॉरल बींग्स का वैल्यू है, इसीलिए यहाँ पर आंसर सही होगा क्या? मॉरल बींग्स। ये हमने समरी में भी देखा है, आप समरी देखना चाहें तो आई बटन पर देख सकते हैं। Modern civilization is mainly the worship of, अब मॉडर्न सिविलाइजेशन किसके लिए वर्शिप है, मतलब कि मॉडर्न सिविलाइजेशन में क्या वैल्यूएबल चीज़ है, आप ये सोचिए, तो क्या होगा? मटेरियल। हमने पढ़ा भी था। The western civilization has the tendency of privilege, western civilization का टेंडेंसी क्या है? तो सेम वही क्वेश्चन को थोड़ा सा किया है कि मैं, तो सही आंसर आपका हो जाएगा A. Dash was a spiritual leader than a politician.
कौन स्पिरिचुअल लीडर भी थे और एक पॉलिटिशियन भी थे? तो ऑप्शन बी सही होगा, Mahatma Gandhi. The people of Europe are inspired by dash and Roman writers. तो यहाँ पर सही आंसर होगा ग्रीक। तो कह रहा है कि the people of Europe, Europe के जो आदमी थे वो इंस्पायर्ड थे ग्रीक एंड रोमन राइटर्स से। Gandhi ji went to Champaran in, Gandhi ji Champaran गए थे, कब गए थे? तो 1917, आंसर ए सही होगा। European civilization will mean dash dash for Indian, यानी कि यूरोपियन सिविलाइजेशन का जो मतलब था इंडिया के लिए वो था उसे बर्बाद कर देना। ऑप्शन सी रॉन्ग सही आंसर होगा। Happiness is a largely a dash mental condition, सही आंसर होगा मेंटल कंडीशन। हैप्पीनेस जो है एक मेंटल कंडीशन है। The mind is a restless bird which always remains, सही आंसर होगा अनसेटिस्फाइड। आपने समरी में भी पढ़ा होगा कि माइंड एक रेस्टलेस बर्ड है, एक बेचैन चिड़िया है जो कि हमेशा उसके पास असंतोष ही बचता है। तो सही आंसर बी अनसेटिस्फाइड होगा। अगर यहाँ पर अनसेटिस्फैक्शन रहे तो भी वही होगा। Indian glory is that it is dash dash dash, यानी कि इंडियन ग्लोरी है तो सही आंसर होगा इनमूवेबल। मूवेबल का मतलब होता है कि जो मूव करते रहता है और इनमूवेबल का मतलब होता है स्थिर, अटल, दृढ़, यानी कि इंडियन ग्लोरी जो है कि वो दृढ़ है, इमूवेबल है। In ancient days the common people followed, ancient day में, प्राचीन दिन में जो बीत गया है बहुत साल पहले, कॉमन लोगों ने क्या फॉलो किया? तो सही आंसर होगा एग्रीकल्चर, इसका मतलब खेती बाड़ी। एंशियंट लोगों ने खेती बाड़ी को फॉलो किया, सिंपल है। To observe morality is to attain mastery over, morality को ऑब्जर्व करने के लिए किस पर मास्टरी होना चाहिए? तो माइंड्स एंड पैशन। माइंड और पैशन पर अगर आपका मास्टरी हो गया तो मोरालिटी पर आपका काबू हो जाएगा। आगे कुछ और भी कठिन वर्ड हैं जिन्हें आप ज़रूर देखिए। ये कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं जो कि इस समरी और इस क्वेश्चन में आया, जो कि आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। और इस समरी और इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया, चूँकि आपको समझने में काफ़ी आसानी हो और आप तुरंत तुरंत इसे समझ पाएँ। अगर ये एक टारगेट बैच है, अगर आप फाउंडेशन बैच करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सारा नंबर और सारा कॉन्टैक्ट का इन्फॉर्मेशन दिया गया है। अगर आप चाहें तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये एक्सक्लूसिव इंग्लिश बुक जो कि आप लोगों के लिए दिया गया है प्रैक्टिस के लिए, उसका एक सीरीज़ चल रहा है, बस उसका एक वीडियो है। मैं बारी बारी से उसे समझाता चलूँगा कि वो क्या है, और हो सकता है किसी टॉपिक को ना भी समझाऊं, लेकिन उसका छोटा वीडियो मैं बना करके ज़रूर डालूँगा। तो उम्मीद है कि वीडियो ये आपको पसंद आया होगा, और वीडियो आपको लगा कैसा ये नीचे कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो आपकी हेल्प में आया है तो इसे लाइक और शेयर तो करिएगा ही, साथ ही साथ चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करिए, इससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में।